नमस्कार। आज के इस एपिसोड में एक अति गंभीर दुर्घटना की जानकारी है, साथ ही कुछ समस्याएं और एक सूचना, ये तमाम चीज़ें आपके लिए बटोर के लाया हूँ। जो अति गंभीर दुर्घटना कह रहा हूँ, स्क्रीन पर अभी आप वीडियो देख पा रहे हैं, ये वीडियो कल रात का है। मोही फाटक के पास जो हाईवे है ये वहाँ का है और इसमें बताया जा रहा है कि एक अनियंत्रित हाइड्रा ने एक तेज़ गति में आते हुए दो गौमाताओं को कुचल दिया और इस दुखद और इस भयावह एक्सीडेंट में दोनों गौ माताओं की मौके पर ही मृत्यु हो गई। बड़ी अति गंभीर प्रवृत्ति की ये दुर्घटना है, क्योंकि मैं जहाँ न्यूज़ बना रहा हूँ आप थोड़ा सा देख पा रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा किसी देसी आंचल में आया हुआ हूँ, हल्के से उस क्षेत्र में आया हूँ और वहाँ पर एक हमारे पास अभी थोड़ी देर पहले महिला थे, वो खड़े थे और जब हम न्यूज़ का रिटेक ले रहे हैं तो उस रिटेक में उन्होंने सुनी ये खबर, तो उन्होंने कहा हाँ मैंने भी सुना कि मोही फाटक के पास एक दुर्घटना ऐसी हो गई। और साथ में उन्होंने जो इन दुर्घटनाओं के बाद की एक जो पीड़ा होती है उस पीड़ा को भी उसमें उन्होंने डाला और कहा कि कल तो काले तो मोटी पूनम ही और लाई दो गाया मरेगी। ये दुर्घटना इस हिसाब से भी बड़ी दुखद है और साथ ही इस दुर्घटना से हमको ये भी समझने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी यहाँ हाईवे का काम चल रहा है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाइवर्जन है, तो पुलिस और ये हाईवे प्रबंधन दोनों की एक बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि ऐसी घटनाएं कम से कम हो, ना हो, ऐसा सुनिश्चित करें। तो बताया जा रहा है कि उस हाइड्रा को कल शायद पकड़ भी लिया गया था, मगर फिर किसी कारण से वापस छोड़ दिया गया, ऐसी खबरें भी सुनने में आ रही है मौके पर जो चश्मदीद थे उनके माध्यम से। तो उसका भी संज्ञान लिया जाना चाहिए और जो भी दोषी है उनको सज़ा मिलनी चाहिए। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ, जो मैंने कहा ना कुछ समस्याओं की तरफ भी बढ़ेंगे। समस्याओं में पहली समस्या जो मोहन जी गायरी नौगामा वाले, जिन्होंने पहले भी नौगामा से जुड़ी हुई काफ़ी खबरें भेजी है, मगर इस बार उन्होंने अलग तरह की समस्या भेजी है। स्क्रीन पर जो आप फोटो देख पा रहे हैं जिसमें आपको कचरे के ढेर दिखाई दे रहे हैं, ये उन्होंने भेजते हुए कहा है कि ये फ़ोटो है जो नौगामा के पास बनास नदी है, वहाँ का जो पुल है वहाँ का ये फ़ोटो बता रहे हैं और बता रहे हैं कि ये कचरा निर्मल ग्राम पंचायत एमडी के द्वारा डाला गया है। अब इनके आरोप में कितनी सच्चाई है मुझे नहीं पता, मगर ये खबर उन्होंने भेजी है और साथ ही उन्होंने कहा है कि हमने कई बार ग्राम पंचायत या उनके आसपास के कुछ लोगों को हमने इसके बारे में सूचना दी है, मगर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो न केवल यहाँ ये ज़्यादा गंदगी हो रही है नदी के पेटे में, बल्कि कुछ गोवंश या ये आते हैं तो ये उनको अगर प्लास्टिक खा रहे हैं तो उससे भी एक अलग तरह की नुकसान की हमेशा आशंका बनी रहती है। तो इस पर जल्द से जल्द संज्ञान लिया जाना चाहिए। अच्छा लगता है हमें भी जब अलग अलग क्षेत्रों से इतनी बारीक ध्यान देने वाली समस्याओं को हम तक भेजा जाना जाता है, जिससे लगता है कि लोग धीरे धीरे जागरूक तो हो रहे हैं। अगली समस्या भी एक जागरूकता से जुड़ी हुई है। ये हमको भेजा है गौरव जोशी ने। उन्होंने ये आ, किसी काम से ये जयपुर जा रहे थे और बीच में इन्होंने बताया कि हमारी बस रुकी, सरकारी बस थी जो रुकी भीम के पास किसी होटल पर। होटल का फ़ोटो आप देख पा रहे हैं। वहाँ उन्होंने बताया कि अधिकतम बसें यहीं रुकती है और यहाँ पर जितनी भी हम खाने पीने की सामग्री लेते हैं वो MRP से अधिक पैसे वसूलते हैं।
बड़ी सामान्य सी घटना हमको लग सकती है, बड़ी लगता है क्या यार कोई बड़ी खबर थोड़ी है, पर थोड़ा सा हम इस पर विचार करें तो वास्तविकता में ये बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि इस प्रकार के जो स्टॉपेज बनाए जाते हैं जहां अधिकतम मात्रा में बसें रुकती है, सरकारी बस का ये जिक्र कर रहे हैं और ऐसी स्थिति में अगर कोई व्यवसायी या होटल वाला उनसे अधिक पैसे वसूल रहा है और उस पैसेंजर की मजबूरी का लाभ उठा रहा है, अनैतिक फ़ायदा उठा रहा है, तो ये अवश्य रूप से संज्ञान में लिए जाने वाला विषय बनता है। अब चलते हैं, एक समस्या और है, मगर उस समस्या से पहले मैं अपनी सूचना दे दूं और फिर उस समस्या के न केवल दृश्य बल्कि वो जो जिस आवाज़ के साथ भेजी गई वो आवाज़ भी मैं आपको सौंप दूंगा। मैं चाहूँगा कि उसी आवाज़ में उस समस्या से जुड़े आप। तो इससे पहले सूचना ये है कि हमने जो एक बीच में रोज़गार बुलेटिन शुरू किया है, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि आसपास के क्षेत्रों में आपकी दुकान, आपके प्रतिष्ठान, आपके संस्थान, अगर वहाँ पर कोई भी वैकेंसी है तो उसकी आप हमको जानकारी भेजिए। हम एक एपिसोड के माध्यम से वो जानकारी आसपास के लोगों तक, रोज़गार के ज़रूरतमंद युवाओं तक भेजेंगे, ताकि एक हम पुल की तरह काम कर सकें और हम कोशिश करें कि आपकी ये रोज़गार के संबंधित तमाम जानकारी हमने युवाओं तक पहुंचा सकें। अब आखिर में आते हैं वो एक समस्या जो चाहता था कि मैं आप तक ना पहुंचाऊं, मेरे शब्दों में ना पहुंचाऊं, वो जिस शब्दों के साथ आई है उन्हीं शब्दों के साथ मैं आप तक वो समस्या भी पहुंचाऊं। समस्या भेजी है विश्वेश्वर जी तेली ने। समस्या है पीपली और मोही के बीच के एक मार्ग की। उसका वीडियो उन्होंने भेजा है और साथ में उन्होंने वीडियो के साथ अपने जो ऑडियो भेजे ना, वो वीडियो और ऑडियो मैं आपके लिए स्क्रीन पर छोड़ के जा रहा हूँ और आप समझिए कि एक आम आदमी इन छोटी छोटी समस्याओं से कितना ज़्यादा पीड़ित और दुखी रहता है और उस दुख की आवाज़ क्या होती है। वीडियो को ज़रूर देखिए, वीडियो को शेयर ज़रूर करिए और आपके आसपास भी अगर ऐसी कोई समस्या हो तो हम तक ज़रूर भेजिए। चलिए मैं छोड़ जाता हूँ आपको विश्वेश्वर जी तेली के उस मोही से पीपली वाले मार्ग और उनके शब्दों के साथ।
हेलो सर, ये सड़क है मोई पीपली कुरज कुंवारिया की मेन सड़क है, मेन रोड है, जो पिछले लगभग सत्रह अठारह सालों से ऐसे ही है। ना तो इस पे कुछ काम हुआ और ना ही कभी कोई शायद ही कोई टेंडर पास हुआ होगा।